नमस्ते व्यूअर्स, मैं Sumit bhai Mb creation Surat से। उम्मीद करूंगा आप सब ठीक होंगे। आज की वीडियो के अंदर स्पेशल आपको परचेज सिखाता हूं कि जब भी आप कपड़े का व्यापार नया स्टार्ट करना चाहते हैं, छोटे बजट से बड़े बजट से, तो आपको सबसे पहले जो काम होता है वो होता है परचेज करना, कपड़ा खरीदना कि क्या खरीदूं ताकि मेरे एरिया में वो बिक जाए, कौन सी रेट में खरीदूं ताकि मेरे एरिया में वो बिक जाए। ये बहुत बड़ा और बहुत ज़रूरी टॉपिक होता है जिसको काफ़ी लोग शुरुआत करने से पहले नज़रअंदाज करते हैं, जिसका खामियाजा उनको बाद में भुगतना पड़ता है। तो आज की इस वीडियो के अंदर स्पेशली यही बात करेंगे, कौन सी रेट आपको खरीदना चाहिए, और मैं लाइव एग्जांपल आपको आपके घर से बताऊंगा कैसे आप सीख सकते हैं और घर बैठे बैठे सीखेंगे परचेस। यहाँ आने की तक की जरूरत नहीं है, जब यहाँ आओगे पूरा परिपक्व हो गया होगे, आपको क्या खरीदना है पहले से आपके माइंड के अंदर सेट होगा। सबसे पहले अपने टॉपिक से हट के एक चीज़ आपको बताता हूं जो कि आगे अपने टॉपिक के अंदर ही मिल जाएगी, आपको पता चलेगा इन दोनों बातों का कनेक्शन क्या है। तो पहले अपन ये चीज़ करते हैं कि नॉर्मली जब आप कपड़े का व्यापार स्टार्ट करने वाले होते हैं तो सर्च करते हैं अपन यूट्यूब पे, कहीं पे भी, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम वगैरह पे कि मैं कैसे स्टार्ट कर सकता हूँ, सूरत अगर मुझे जाना है तो किसकी वैरायटी अच्छी है, किसकी वैरायटी नहीं है अच्छी, मुझे कहाँ जाना है, ये सब डिसाइड करते हैं अपन, है ना। तो सोशल मीडिया का यूज़ लेते हैं, सोशल मीडिया के थ्रू अपन जाना चाहते हैं। सबसे पहले मैं मेरी बात करता हूँ, जैसे नॉर्मली अपन जो वीडियोज़ बनाते हैं, साड़ी का हो गया, सूट का हो गया, कुर्ती का हो गया, इसके अंदर रेट ज़्यादा मैं बताता नहीं हूँ सारी रेटें, और लेकिन मोटा मोटी मैं आइडिया दे देता हूँ। और आप मेरे वीडियोस जाके देखेंगे 70% वीडियो होंगे जिनके अंदर मैंने रेट जो है वो 1200, 1500, 1000 रुपये के अंदर अंदर ही बताया। और हर वीडियो के अंदर मैं मैं नॉर्मली जो बनाता हूँ उसके अंदर रेट का आइडिया आपको देता हूँ कि 600, 700 के अंदर का आइटम है, या 500 के अंदर का आइटम मैं दे रहा हूँ, या 800 के अंदर का आइटम इस वीडियो के अंदर आप देखेंगे। अंदर जो मैंने रेट रखी है पैकेज के अंदर हज़ार के नीचे ही रखा है और सारा फैंसी आइटम रखा है। इसका पैकेज तीन सौ रुपए से लेके हजार रुपए के अंदर अंदर रेटें हैं, दो सौ से लेके सात सौ, आठ सौ, हजार, बारह सौ के नीचे का आइटम। तो ये उसी टाइप का आइटम है। एग्जैक्टली रेट मैं इसलिए नहीं बताता हूँ, कुछ वीडियोस में बताता भी हूँ, लेकिन हर एक वीडियो में पॉसिबल नहीं है, क्योंकि उन वीडियोस का आप जब सेल करेंगे, आप जब व्यापार चालू करेंगे आपका, तो उन वीडियोस का नेगेटिव इफेक्ट आपके व्यापार पे पड़ेगा, क्योंकि आपके जो कस्टमर्स हैं वो भी सर्च करते हैं सूरत में कितनी साड़ी कौन सी रेट में मिलती है, तो इसलिए हम लोग वो रेट नहीं बताते हैं। अब मैंने ये बात क्यों करी है, आप नॉर्मली समझो कि भाई मेरे जितने वीडियोस हैं सेवेंटी परसेंट, अस्सी परसेंट वीडियोस कोई भी वेराइटी का आप देखोगे बारह सौ, पंद्रह सौ, हज़ार रुपये के अंदर की वेराइटी ही मैं दिखाता हूँ। उसका सबसे बड़ा रीजन होता है कि रिटेल मार्केट की रौनक वही रेटें होती है जो बारह महीने चलती है, ये कॉमन बात है। इस टॉपिक को आगे लेके चलते हैं ना, बहुत खूबसूरत ये वीडियो बनेगा और बहुत सारी अच्छी जानकारी आपको मिलेगी। अब कई बार आप जब यूट्यूब पे सर्च करते हो, मान लो मेरा ही वीडियो है, मैंने उसमें आपको अट्रैक्ट करने के लिए खाली कि इनको मैं डिज़ाइनें दिखाऊं बेहतरीन, जैसे मेरे पास में साड़ी के अंदर चार हज़ार रुपये तक की रेंज में मेंटेन रखता हूं, जिसमें दुल्हन साड़ियां भी है सारी, जो पंद्रह सौ प्लस में साड़ियां आती है, दुल्हन साड़ी भी स्टार्ट हो जाती है मेरे पास में, वो हो गया, हैवी ब्राइडल हो गया, बॉलीवुड कॉन्सेप्ट हो गया, वो सारे कॉन्सेप्ट है मेरे पास में। यहाँ पे काफ़ी सारे वीडियो में मैं दिखाता भी हूँ उस टाइप के, वो सारे कॉन्सेप्ट भी है, लेकिन मैं उन पर ज़्यादा जोर नहीं देता कभी भी। जैसे मैंने ऊपर लिखा नाइन्टी नाइन रुपये में सूरत में मिल रही है मेरे पास साड़ी, और मैं वीडियो खुलते ओपन करते मैं दिखाऊँ चार साढ़े चार हज़ार वाली साड़ी, ये देखिए इस टाइप का कॉन्सेप्ट मेरे पास में आता है।
तो वो वीडियो आपके कोई काम का नहीं है। अगर उस वीडियो पे आप ध्यान देके अपना व्यापार चालू करोगे तो आप कर ही नहीं पाओगे चालू, ये गारंटी के साथ बोल रहा हूँ, क्योंकि आपके दिमाग में वो चार हज़ार वाली साड़ी छप गई है या सूट छप गया है या कुर्ती छप गई है, जो भी आपको परचेस करना हो, वो रेट की वो चीजें आपके दिमाग में छप गई है कि यार इसके पास वैरायटी बहुत अच्छी है। फिर मेरे पास आप यहाँ आओगे, चार हजार की जो साड़ी है वो आपके किसी काम की नहीं है, क्योंकि आप घर से छोटे लेवल पे स्टार्ट कर रहे हो। तो एक सिंपल सी बात है, आप अट्रैक्ट क्यों हो रहे हो उस चीज को देख के? आपको रखना ही नहीं है वो रेट, वो रेट बिकेगी नहीं आपके पास में, तो आप उसके प्रति अट्रैक्ट होने का कोई मतलब ही नहीं है। इसलिए मैं ज़्यादा वीडियो उन रेटों के नहीं बनाता हूँ, क्योंकि वो आओ आप देखो, अगर 20% आइटम उस रेट का भी आपको डालना है तो परचेस करो देख के, लेकिन उन रेटों का वीडियो पे दिखाना और आपको यहाँ बुलाना वो फिजूल चीज़ है, आपके कोई काम नहीं आने वाली है वो चीज़। ये एक बात है नॉर्मल सी, क्योंकि आपका जो बजट है पच्चीस हज़ार, पचास हज़ार, लाख रुपए का नॉर्मल घर से जो आप स्टार्ट कर रहे हैं, इतना ही बजट लगा के स्टार्ट कर रहे हैं, और उसके अंदर मीडियम रेट की साड़ियाँ, मीडियम रेट के सूट, मीडियम रेट की कुर्तियाँ, यही ज़्यादा बिकती है। जो रेट होती है 200 से 1000, 1200, 1500, इस बीच की रेट ही ज़्यादा बिकती है। इसका भी लाइव एग्जाम्पल दूंगा मैं आपको, आपके घर में ही एग्जाम्पल मिलेगा आपको, तब आपको हंड्रेड परसेंट यकीन होगा कि ये बंदा सच बोल रहा है। आपको रेटें वही बिकनी है, तो मैं आपको अट्रैक्ट क्यों करूं चार हज़ार वाली दिखा के, पैंतीस सौ वाली दिखा के? आप वो चीज़ें देख के आ तो जाओगे मेरे पास, लेकिन खरीद नहीं पाओगे, क्योंकि मैं यूट्यूब पे तो मैं रेट बता नहीं रहा उनकी। चार हज़ार रुपये की साड़ी है, आप देख रहे हैं कि यार ये बंदे ने ऊपर लिख रखा है निन्यानवे, ये निन्यानवे की होगी शायद, या निन्यानवे नहीं थोड़ी बहुत महंगी होगी, पाँच सौ छः सौ की होगी। तो आप ये फिल्म सेट करके यहाँ पे पहुंचोगे और मैं वो चीज़ मैं पूरी नहीं कर पाऊंगा, तो आपके दिमाग में सबसे पहला शब्द आएगा मेरे लिए नेगेटिव आएगा, शॉप के लिए नेगेटिव आएगा, मेरे लिए नेगेटिव आएगा। तो मैं नहीं करता इस टाइप के काम, इसी वजह से नहीं करता। आपने हंड्रेड परसेंट देखा होगा अपने चैनल के ऊपर जो आपने और मैंने मिलके बनाया, इसके ऊपर जब भी कोई भी वीडियो जाता है, थंबनेल जो होता है ऊपर का कवर फोटो आता है जिसको देख के आप ओपन करते हैं वीडियो, उसके ऊपर हंड्रेड परसेंट वही चीज़ लिखी होती है जो वीडियो के अंदर आपको देखने को मिलती है, सेम टू सेम चीज़, कुछ अलग नहीं, कुछ ऐसा नहीं है, दिखावा नहीं है कि पैंतालीस रुपये में साड़ी या फिर हज़ार वाली चीज़ आपको मिल रही है एक सौ बीस रुपये में, पाँच हज़ार वाली चीज़ आपको मिल रही है पाँच सौ रुपये में, इस टाइप का कुछ भी मैं नहीं डालता, क्योंकि वो रियलिटी नहीं है। वो देख के आप मेरे पास में आओगे, उल्टा मेरी गर्दन पकड़ोगे कि भाई तूने वहाँ तो ऐसा बोल रहा है, यहाँ पे तू वैसा है नहीं। अब मुझे व्यूज़ के लिए काम ही नहीं करना है, मैं क्यों करूँ व्यूज़ के लिए? मुझे काम करना है आप लोगों को सबको जो एक्चुअल चीज़ है वो पिक्चर दिखानी है हमेशा, कि जो चीज़ आपके काम आने वाली है वो परचेस करो, जो आपके काम नहीं आने वाली है वो अगर सिर्फ देखना है, आप जब भी आओगे ना, मैं दो हज़ार वाली, ढाई हज़ार वाली, तीन हज़ार वाली, चार हज़ार वाली सारा कलेक्शन आपको दिखाऊंगा यहाँ पे, आपको देख के अच्छा लगेगा, आपको मन भी करेगा कि यार ले लूँ, कितनी खूबसूरत साड़ी है, कितना अच्छा कलर है, कितना प्यारा वर्क किया हुआ है इसके ऊपर, लेकिन वो आपके व्यापार में कोई काम नहीं आने वाली है, तो अपन क्यों इन्वेस्ट करें उसमें पैसा भाई, और क्यों अट्रैक्ट होके आओ आओ आप मेरे पास में वो देख के। इसलिए मैं सेवेंटी एट्टी परसेंट मेरे वीडियोस वही रेट के बनाता हूँ और उसी कॉन्सेप्ट के बनाता हूँ जो आपके काउंटर पे बिकेंगे असल में। और जो चीज़ें जैसे हज़ार के नीचे मैं मोस्टली वीडियोस बनाता हूँ, तो भाई हज़ार के नीचे मेरे में इतनी ताकत है कि मैं बहुत ज़्यादा वैरायटी आपको दे पाऊँ उस रेट के अंदर। और कलर हो गए, डिज़ाइन हो गई, प्रिंट हो गए, वर्क हो गए, लाइट डार्क डस्टी जिस टाइप के मतलब कलर वगैरह, ये सारे कॉन्सेप्ट मतलब मैं हज़ारों के अंदर सैंपल मेंटेन करता हूँ इस रेट के अंदर स्पेशली, क्योंकि यही रेट आपको आगे काम करने में सहायक होती है और उसके बाद में आप इस, इसी रेट के सहारे आप अपना काम आगे बढ़ा पाते हैं। तब मैं इस रेट पे हमेशा फोकस करता हूँ। जो काम है, आज लोगों का आशीर्वाद इतना अच्छा रहता है और काम के प्रति भी लोग अच्छा बोलते हैं, जिनको माल मिलता है वो अच्छा रिव्यू देते हैं, बात करते हैं, हमेशा काम चलता रहता है। तो ये इसी वजह से है क्योंकि शुरुआत से लेके उन्होंने फर्स्ट टाइम अपना चैनल देखा है, उसके बाद से लेके आज तक जब वो माल परचेज कर लिया, चार बार रिपीट खरीद लिया है, वापस अपना काम कर रहे हैं, उन्होंने जो देखी ना वो रियलिटी देखी है अपने चैनल के ऊपर। यहाँ आने के बाद वो सेम चीज़ दिखी, मैंने नहीं दिखाया पाँच हज़ार का पीस और यहाँ पे बुला लिया, नहीं, वो नहीं है तुम्हारे काम की चीज़ है। देख लो, खुश हो लो, लेकिन आप अपने व्यापार में शामिल मत करो उस चीज़ को, वो रेट नहीं बिकनी है, उसको देख के आओ भी मत मेरे पास। सिर्फ वो देख के आओ कि हज़ार के नीचे, पंद्रह सौ के नीचे क्या मैं बेस्ट रेट आपको दे सकता हूँ, क्या मैं अच्छी डिज़ाइन आपको दे सकता हूँ, क्या मैं कलेक्शन बहुत सारा आपको दे सकता हूँ, क्या मैं आपको वैरायटी बना के दे सकता हूँ। अगर ये सारी चीज़ें मैं आपको दे सकता हूँ तो मेरे पास में विजिट करो, और वो भी पंद्रह सौ के नीचे नीचे रेट के अंदर। जो चीज़ मार्केट में साढ़े छः सौ में बिक रही है वो सुमित अगर छः सौ चालीस में दे सकता है तो आओ मेरे पास में। अगर वो चीज़ें मैं नहीं दे पा रहा हूँ, मेरी रेट सात सौ है, साढ़े सात सौ है, तो क्यों आना मेरे पास में? कंपेयर करके देखो एक बार, आपको आइडिया लगेगा, वाकई में आइडिया लगेगा किसकी रेट बेटर है, क्योंकि वही रेट आपके काम आने वाली है। शायद आपको ऐसा लगे कि यार इसके पास में पंद्रह सौ रुपए तक की ये रेट ज्यादा मेंटेन करता है, दो सौ, सौ, दो सौ रुपए से लेके पंद्रह सौ तक की, तो उसको ज्यादा प्रमोट कर रहा है। मैं एक सिंपल बात बताऊं, आप अपने घर के अंदर अगर आप लेडीज हैं तो खुद का अलमारी आप खोल के देखना, उसके अंदर कितनी साड़ी रखी है। अगर आप जेंट्स है, अपनी मम्मी जी होंगे घर में, सिस्टर जी होंगे घर में, या वाइफ होंगे घर में, उनकी अलमारी एक बार ओपन करके उनकी जो साड़ियाँ रखी होगी ना, बीस साड़ी, तीस साड़ी, पचास साड़ी, उनका रेट एक बार उनसे पूछना कि इसमें से कितनी साड़ियाँ कौन कौन सी रेट की है। मेरे यहाँ से आपने पंद्रह सौ में परचेस करी है तो वो बारह सौ, तेरह सौ, चौदह सौ, पंद्रह सौ तक मेरे यहाँ मान लीजिए परचेस करिए, तो वो आप बेचोगे तो बाईस सौ, पच्चीस सौ रुपये में। उनको सिर्फ इतना पूछना कि इसमें से दो हज़ार प्लस की कितनी साड़ियाँ, कितनी साड़ियाँ दो हज़ार प्लस की, बीस परसेंट रेशियो निकलेगा, पच्चीस परसेंट रेशियो निकलेगा, सत्तर अस्सी परसेंट, साठ परसेंट माल जो है ना, वो जो रेट मैं बता रहा हूँ उस रेट का निकलेगा। तो वहीं से पता लगा लेना चाहिए अपने को कि भाई जब अपने खुद के घर में सत्तर अस्सी परसेंट इसी रेट का माल पड़ा हुआ है, अपने घर से जब भी लेडीज बाहर जाते हैं परचेस करने के लिए और इसी रेट का लेके आ रहे हैं, तो मैं इससे ऊपर वाली रेट रख के करूंगा क्या? ये यहीं पे तो सॉल्यूशन हो जाता है ना, किसी से पूछने की जरूरत नहीं है, किसी से ज्ञान लेने की जरूरत नहीं इस चीज में, खुद पता लगा सकते हो ये तो घर बैठे बैठे कि भाई ये अब, अब खोली अलमारी, अलमारी खोलते पता चल गया पचास साड़ी रखी है, इसमें से तीस साड़ी है जो हज़ार के नीचे है, बारह सौ के नीचे है, पंद्रह सौ के नीचे है, तो हो गया काम अपना यार, पता चल गया क्या रेट बिकती है ज़्यादा। अब अपना बजट छोटा है तो अपने को उतनी रेट मेंटेन करनी है, बजट अपना बहुत ज़्यादा है तो फिर ऊपर वाली रेट भी थोड़ी मेंटेन करेंगे। तो ये चीज़ें होती है। Surat आ रहे हो, नॉर्मल सी चीज़ है, वो तीन हज़ार वाली, चार हज़ार वाली। अब जैसे किसी भाई का भी आप वीडियो देखते हैं नॉर्मली या सोशल मीडिया पे यूट्यूबर वगैरह बनाते हैं ना वीडियो, हैवी साड़ी कोई भी कॉन्सेप्ट होता है ना, हैवी भरा हुआ रहता है, उसको वो इस तरीके से पेश करते हैं जैसे ये बहुत सस्ती है, आप जब यहाँ आओगे तो ये बहुत सस्ती चीज़ है।
नॉर्मली, ठीक है। जबकि वो चीज़ उस रेट के अंदर चार बार बना लोगे तो भी उस रेट में नहीं आएगा वो, ठीक है। अब वो दिखा के आप यहाँ आ रहे हो और वो देख के फिर डिसअपॉइंटेड हो रहे हो कि यार ये साड़ी तो चार हज़ार की है यहाँ पे, या तो वो दिखाई नहीं जाएगी और दिखाया तो फिर तो ओरिजिनल रेट तो बताना पड़ेगा ना आपको। तो चार हज़ार बता दिया तो वहीं मट्टी पलीत होगी अपनी, तो क्या चार हज़ार की है, इस रेट का अपन क्या करेंगे। तो अट्रैक्ट हमेशा वीडियोस देखो ना, काम की वीडियोस देखो जो आपके व्यापार के अंदर वाकई में काम आने वाले हो कि भाई मुझे ये रेट चलने वाली है तो इस रेट में कौन बेटर आइटम दे रहा है, को किसके पास ज़्यादा डिज़ाइन है, किसके पास ज़्यादा वैरायटी है, वहाँ पे मैं जाऊँ, वहाँ से मैं परचेज करूँ ताकि मेरा व्यापार चले। बस ये सिंपल सा वीडियो था, परचेज मैंने सिखा दी है बातों बातों में आपको, परचेज घर से सीखी जाती है, पता चल जाएगा किस रेटों में परचेज करना चाहिए। सबसे बड़ा कन्फ्यूजन होता है कपड़े के व्यापार में, और वो भी कम बजट वालों को ज़्यादा कंफ्यूजन होता है कि यार खरीदे क्या, कौन सी रेट में खरीदे, यहाँ से क्लियर हो जाता है। और Surat के प्रति थोड़ी सी आपको अवेयरनेस भी बताई मैंने। तो उम्मीद करूँगा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मिलते हैं जल्दी नए वीडियो के अंदर, मिलते हैं फिर से। Thank you.